durg न्यायालय में वर्ष 2023 की चतुर्थ एवं अंतिम नेशनल लोक अदालत का होगा आयोजन, जिसमें लगभग दस हजार से अधिक मामले पर सुनवाई होगी।
राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण नई दिल्ली एवं chattisgarh राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण बिलासपुर के निर्देश के अनुसार वर्ष 2023 की चतुर्थ एवं अंतिम नेशनल लोक अदालत जिला न्यायालय durg, परिवार न्यायालय, श्रम न्यायालय, स्थायी लोक अदालत तथा किशोर न्याय बोर्ड व तहसील न्यायालय bhilai तीन, पाटन व धमधा में आयोजित की जाएगी। इसी कड़ी में durg न्यायालय में 16 दिसंबर को आयोजित नेशनल लोक अदालत की तैयारियां अपने अंतिम चरण पर हैं। इसके तहत आपसी राजीनामा योग्य अधिक आपराधिक मामले, सिविल मामले, मोटर दुर्घटना दावा अधिकरण से संबंधित मामले, परिवार न्यायालय में पारिवारिक विवाद के प्रकरण, श्रम न्यायालय के प्रकरण, स्थायी लोक अदालत में जनोपयोगी सेवाएं से संबंधित प्रकरण व राजस्व से संबंधित लगभग दस हजार सतहत्तर मामले एवं बैंकीय वित्तीय संस्था, विद्युत, दूरसंचार एवं नगर निगम के बकाया राशि के संबंध में संबंधित विभाग द्वारा न्यायालय में प्रकरण प्रस्तुत किए जाने के पूर्व प्री लिटिगेशन प्रकरण के कुल 4933 से अधिक मामले सुनवाई हेतु रखे गए हैं। चिन्हांकित व रखे गए मामलों के नेशनल लोक अदालत की तिथि में अधिक से अधिक संख्या में निराकरण किए जाने न्यायालय के पीठासीन अधिकारीगण द्वारा नियमित रूप से पक्षकारों के मध्य फ्री सिटिंग बैठक का आयोजन अधिक संख्या में किया जाएगा, जिससे प्रकरण 16 दिसंबर को आयोजित नेशनल लोक अदालत में अधिक से अधिक संख्या में प्रकरण निराकृत होने की संभावना है, जिसमें कुल 32 खंडपीठ का गठन माननीय जिला एवं सत्र न्यायालय durg के निर्देशानुसार गठित किया जाएगा। ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.